रुधिर और लसिका में अंतर क्या क्या है? रुधिर का मतलब होता है ब्लड और लसिका का मतलब होता है लाइम्फोस्टिक। यानी किसी भी घाव में पहले ब्लड निकलता है, उसके बाद लसिका निकलता है, जो कि पीले रंग का होता है। दोनों में अंतर, पहला अंतर, रुधिर यह लाल रंग का होता है, लसिका यह रंगहीन या हल्के पीले रंग का होता है। दूसरा अंतर, इसमें हेमोग्लोबिन होता है, रुधिर में हेमोग्लोबिन होता है, लेकिन लसिका में हेमोग्लोबिन नहीं होता है। तीसरा अंतर, इसमें लाल रक्त कणिका, श्वेत रक्त कणिका और रुधिर पट्टिकाएं होती है। लसिका में इसमें कणिकाएं नहीं होती है। रुधिर यह हृदय के अंगों तक बहती है और वापस आती है। लसिका यह केवल एक ही दिशा में बहती है, अर्थात ऊतकों से हृदय की ओर। ई इसमें श्वसन वर्षण ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और वर्ज्य पदार्थ होते हैं। लसिका यह शरीर की कोशिकाओं को नहलाता है। एफ अंतर, इसमें सभी प्रकार के रक्त प्रोटीन पाए जाते हैं। इसमें फाइब्रिनोजन नहीं होता है। यह है रुधिर और लसिका में अंतर क्या क्या है। लसिका और रुधिर में मुख्य अंतर।